आप सबको नमस्कार और आप सबको फिर से स्वागत है मेरा YouTube channel fast exam booster में। मैं आज आया हूँ जो हमारा osstet सिलेबस चल रहा था उसका चौथा वीडियो लेके आया हूँ, जो कि osstet नोटिफिकेशन ऑलरेडी बाहर चुका है और osstet एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा सिलेबस का जितना भी मतलब इम्पोर्टेंट सवाल है वो उसके ऊपर ही वो सारा का सारा इम्पोर्टेंट सवाल मैं धीरे धीरे ला रहा हूँ और आपको बहुत मदद करेगा ये वीडियो। तो फिर चलते हैं, हमारा ये जो वीडियो है एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड डिस्कशन होता है, क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कशन होता है। तो चलते हैं हमारा क्वेश्चन आंसर डिस्कशन की ओर। पहला सवाल है एडोलेसेंट्स गेट प्लेजर। देखिए जो एडोलेसेंट होता है उन एडोलेसेंट एज में एक एडोलेसेंट को प्लेजर कब मिलता है? क्या in the company of their friends, क्या उनका फ्रेंड्स सर्कल में उनको मतलब उनको प्लेजर मिलता है? क्या by examining their body structure and physiques in the company of opposite sex? क्या ये जो तीन ऑप्शन है इनमें से क्या प्लेजर मिलता है? हाँ, इन तीनों कंडीशन में उनको बहुत अच्छा लगता है, उनको बहुत खुशी मिलता है by examining their body structure and physiques और अपोजिट सेक्स का कंपनी में भी उनको बहुत अच्छा लगता है। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द एबव और ऑल ऑफ this. Next देखिए, यहाँ पे देखिए एडोलेसेंस के बारे में थोड़ा सा लिखा। एडोलेसेंस ट्रांजिशनल फेज है। एडोलेसेंस एक कौन सा फेज है? ट्रांजिशनल फेज, मतलब चाइल्डहुड और एडल्टहुड का बीच का फेज कौन सा है? एडोलेसेंस। यहाँ पे लिखा है चाइल्डहुड और एडल्टहुड का बीच का जो ट्रांजिशनल फेज और बीच का टाइम को ही एडोलेसेंस बोला जाता है। तो World Health Organization defines an adolescence as any person between ages 10 to 19। एक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से एक एडोलेसेंस का उम्र कितना होगा? 10 टू 19 और टीनेज होता है जनरली इसको बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए, emotional tension in youth is the result of, मतलब एक यूथ में इमोशनल टेंशन कब आता है? देखिए क्या conflict between id and ego, क्या उसका जो ईड एंड ईगो में जो जिद और अहंकार में जो कॉन्फ्लिक्ट हो तो तब माना जाता है कि उसका इमोशनल टेंशन आए आ रहा है। क्या prejudice against him on the ground of creed and clan, क्या क्रीड एंड क्लॉन में क्या उसका मतलब इमोशनल टेंशन आ रहा है, क्या पता चलता है इससे। रिपीटेड इन स्कूल एग्जामिनेशन, क्या बार बार स्कूल एग्जामिनेशन होना भी उसका एक इमोशनल टेंशन है। हाँ, ये जो तीन ऑप्शन है एक पर्सन का, एक यंग एज का, एक यूथ का, अगर conflict between id and ego में अगर कॉन्फ्लिक्ट हो तो उसके इमोशनल टेंशन माना जाता है। Prejudice against on the ground of creed और क्लाउन, क्रीड और क्लाउन का अगेंस्ट के उसका मतलब ये आना, सोच आना, तो वो भी एक इमोशनल टेंशन होता है। और repeated in school examination, school examination का बार बार होना भी उसके लिए एक इमोशनल टेंशन होता है। तो इसका आंसर भी होगा ऑल ऑफ द एबव।
नेक्स्ट देखिए, adolescent shows show their emotions of love for एक एडोलेसेंट उसका इमोशन लव वो किसको किसको दिखा पाता है? क्या देर फ्रेंड्स मतलब उसका दोस्त के लिए बहुत मतलब प्यार रहता है क्या? उसका देर कंट्री कंट्री के लिए प्यार रहता है क्या? देर हीरोज मतलब जो उनका हीरोज होता है उनके लिए क्या बहुत सारा प्यार होता है। हाँ, ये जो तीन ऑप्शन तीनों का तीनों सही आंसर है, ऑल ऑफ this इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, physical development of later childhood marked by, एक पर्सन का फिजिकल डेवलपमेंट हो रहा है लेटर चाइल्डहुड में और कैसे पता चलता है? क्या ऑसिफिकेशन ऑफ बोन्स, क्या बोन का बढ़ने को ही के बढ़ने से पता चलता है? क्या परमानेंट टीथ आने से पता चलता है कि एक चाइल्डहुड में एक पर्सन का लेटर चाइल्डहुड एक पर्सन का फिजिकल डेवलपमेंट क्या पता चलता है? एक्सेसिव मोटर एक्टिविटी, ये जो लेटर चाइल्डहुड एज होता है सेवन टू इलेवन ईयर्स, इस टाइम में एक्सेसिव मोटर एक्टिविटी भी होता है, ये बात भी सही है। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस, मतलब बोन का बढ़ना, परमानेंट टीथ आना और एक्सेस मोटर एक्टिविटी, ये जो तीनों काम कब होता है ना लेटर चाइल्डहुड में बहुत ज्यादा होता है। तो इसका आंसर होगा option four all of this. Next देखिए, which of the following is not the characteristic of intellectual development of later childhood? देखिए intellectual development of later childhood, later childhood कौन सा एज होता है ना, सेवन टू इलेवन ईयर्स, ठीक है। इन्फेंसी टाइम होता है two sorry zero to two years, early childhood होता है two to seven years, later child seven to eleven years होता है। तो यहाँ पे देखिए जो कौन सा एक intellectual character is not the characteristic of intellectual development of later childhood, मतलब इनमें से कौन सा एक लेटर चाइल्डहुड से कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। देखिए high interest in science fiction, क्या साइंस फिक्शन में इंटरेस्ट आना उसका एक कैरेक्टरिस्टिक है। इंक्रीज लॉजिकल पावर, उसका लॉजिकल पावर बढ़ जाना क्या है उसका एक लेटर चाइल्डहुड का एक कैरेक्टरिस्टिक है। केयरफुल अबाउट फ्यूचर, मतलब अपना भविष्य बारे में सोचना। एक सात से ग्यारह साल का बच्चा अपना भविष्य बारे में कभी टेंशन लेता है, जो कि प्राइमरी स्कूल का स्टूडेंट है। एंड ऑफ इमेजिनरी फियर्स, उसका इमेजिनरी जो डर रहता है वो डर का भी खत्म हो जाना। तो इनमें से कौन सा नहीं है? नहीं है तो ये जो सेवन और सेवन टू इलेवन ईयर्स से एक बंदा कभी अपना फ्यूचर का बारे में केयरफुल नहीं होता है। तो इसका ऑप्शन आंसर होगा option three, careful about future, ये वो नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए स्टेज ऑफ डेवलपमेंट है। स्टेज ऑफ डेवलपमेंट क्या है? Infancy zero to two years, early childhood three to six year, later childhood seven years to twelve year, adolescence thirty thirteen to eighteen years, adulthood nineteen and above years. ठीक है, तो सवाल पूछा गया लेटर चाइल्डहुड, लेटर चाइल्डहुड ये जनरली प्राइमरी स्कूल का टाइम होता है। प्राइमरी स्कूल में एक बच्चा अपना फ्यूचर को लेके कोई भी टेंशन और सोच नहीं रखता है, कोई केयरफुलनेस नहीं रहता है।
नेक्स्ट देखिए, systematic changes in the mental process that underlie all learning and performance is referred to as. देखिए एक पर्सन का सिस्टमेटिक चेंजेस होता है उसका सीखने में, mental in the mental process that underlie in all learning and performance, उसका सीखना और परफॉर्मेंस में जो सिस्टमेटिक चेंजेस को क्या बोला जाए, क्या moral development बोला जाए, क्या cognitive development बोला जाए, क्या इमोशनल डेवलपमेंट बोला जाए, क्या सोशल डेवलपमेंट बोला जाता है। देखिए ये जो एक सीक्वेंशियल या सिस्टमेटिक चेंजेस लर्निंग और परफॉर्मेंस में अगर चेंजेस हो उसे cognitive development बोला जाता है। moral development क्या है, मतलब एक मोरल सोच, नैतिक विचार लाने को ही moral development होता है। इमोशनल मतलब लोगों का बारे में जो फीलिंग्स आते हैं तो उसे इमोशनल डेवलपमेंट, लोगों का फीलिंग्स को समझने को ही इमोशनल डेवलपमेंट बोला जाता है। सोशल डेवलपमेंट मतलब जो समाज में रह के समाज के लोगों के साथ घुल मिलकर जो नॉलेज डेवलपमेंट होता है उसे ही सोशल डेवलपमेंट बोला जाता है। तो इसका आंसर होगा cognitive development, मतलब लर्निंग एंड परफॉर्मेंस का डेवलपमेंट होना। यहाँ पे देखिए moral development के बारे में दिया गया है। Moral development refers to the process through which children develop the standards of right and wrong. Moral development नैतिक सोच क्या है ना, नैतिक विचार आता है एक पर्सन में राइट और रॉन्ग का मतलब अंदर एक डिफ्रेंशिएट कर पाता है moral development within their society based on social and cultural and laws. मतलब जो ये सोसाइटी का जो रूल होता है उसको बेस करके एक चीज राइट है या रॉन्ग है उसको जानने को ही moral development हुआ है समझा जाता है, ठीक है। Cognitive development, cognitive development क्या है ना, उसका एक चाइल्ड का डेवलपमेंट के लिए जो जो स्टेप चाहिए, means how children think, explore and figure things out. It is the development of knowledge, skills, problem solving and disposition which help children to think about and understand the world around them. Brain development is part of the cognitive development. मतलब cognitive development एक पर्सन का ऑलराउंड डेवलपमेंट होता है जनरली बोला जा सकता है। नेक्स्ट देखिए इमोशनल डेवलपमेंट। इमोशनल डेवलपमेंट क्या है ना, किसी का फीलिंग्स को समझना। Emotional development refers to the ability to recognize, express and manage feelings at different stages. मतलब क्या होता है, फीलिंग्स को भी मैनेज कर पाना खुद का और दूसरे को, तो उसे ही बोला जाए emotional development of life and to have empathy for the feelings of other. दूसरे का फीलिंग्स के ऊपर एम्पैथी होना, ठीक है, संवेदनशील होना।
तो उसे इमोशनल डेवलपमेंट बोला जाता है। The development of these emotion which include both positive and negative emotion is largely affected by relationship with parents and sibling and peers. क्या होता है ना, जो इमोशनल डेवलपमेंट होता है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। और ये जो पॉजिटिव नेगेटिव होने के लिए अफेक्ट मतलब बहुत ज़्यादा प्रभाव किसका रहता है, पेरेंट्स का रहता है, सिबलिंग्स का रहता है और पीयर्स ग्रुप का रहता है। नेक्स्ट देखिए सोशल डेवलपमेंट क्या है। Social development refers to the process by which a child learns to interact with others around them. क्या होता है ना, सोशल डेवलपमेंट से उसका जो अराउंड में जितना भी पर्सन रहता है, जितने भी लोग रहता है, उनका बारे में उनका इंटरेक्ट इंटरेक्ट होके उनसे कुछ समझने के लिए, समझने को ही सोशल डेवलपमेंट बोला जाता है। As they develop and perceive their own individuality within their community, they also gain skills to communicate with other people and process their action. क्या होता है ना, इससे सीख पाते हैं कि दूसरे लोगों के साथ किस तरह से सोशल में जो लोग हैं उसके साथ किस तरह से कम्युनिकेट करे, उसको ही बोला जाता है सोशल डेवलपमेंट। मतलब समाज का लोगों से जो सीखते हैं उसे ही सोशल डेवलपमेंट बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए, according to Piaget theory cognitive development is influenced by all of the following. मतलब पियाजे का अनुसार में एक पर्सन में cognitive development हर एक कंडीशन में डेवलप होता है, लेकिन एक कंडीशन में डेवलप नहीं होता है, जिसका बारे में Jean Piaget ने कोई जिक्र नहीं किया। क्या परसेप्शन से cognitive development नहीं होता है, क्या रीजनिंग से डेवलपमेंट नहीं होता है, क्या वर्बल फैसिलिटी से cognitive development नहीं होता है, या लैंग्वेज डेवलपमेंट से cognitive development नहीं होता है। देखिए परसेप्शन, रीजनिंग और वर्बल फैसिलिटी से एक पर्सन के अंदर कॉग्निटिव नॉलेज का डेवलपमेंट होता है, ये बोले ही किन्हों किन्होंने बोले, पियाजे ने बोले। तो क्या नहीं बोले, लैंग्वेज। इसका आंसर होगा लैंग्वेज। लैंग्वेज डेवलपमेंट से एक पर्सन के अंदर cognitive development नहीं होता है, यही बोला गया है, मतलब पियाजे के अनुसार। नेक्स्ट देखिए, which of the following advancements advancement would be new to a child reaching the pre operational stage. देखिए एक प्री ऑपरेशनल स्टेज के व्यक्ति के लिए कौन सा एडवांसमेंट में पहुंचना एक नया है प्री ऑपरेशनल स्टेज के पर्सन के लिए। देखिए the ability to consider multiple aspect of a problem, एक प्रॉब्लम का मल्टीपल एस्पेक्ट को समझना। The ability to consider past and present activity, एक पास्ट एंड प्रेजेंट एक्टिविटी को क्या है, मतलब एक प्री ऑपरेशनल स्टेज का पर्सन क्या पास्ट और प्रेजेंट का मतलब एक्टिविटी को समझते हैं।
नया करके। The ability to experiment with circular reaction, जो सर्कुलर रिएक्शन होता है उसका बारे में उसका ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं। The ability to calculate probability, देखिए एक प्री ऑपरेशनल का बच्चा जो होता है उसके लिए the ability to concept past and present activity को ही वो समझ पाता है नया करके, मतलब वो नया नया प्री ऑपरेशनल स्टेज में आते ही वो स-, मतलब समझ में लगता है पास्ट क्या है प्रेजेंट क्या है, ठीक है, और उसके अंदर डिफ्रेंशिएट भी कर पाते हैं। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट देखिए, In contrast to the elementary school child, an adolescent who has developed formal operational thought can, एक elementary school child के लिए child, in contrast to elementary school child, an adolescent who has developed formal operational thought can, एक adolescent जो कि elementary school पढ़ चुका है और पढ़ रहा है, who has developed formal operational thought, उसका अंदर अगर formal operational thought develop करे तो उसके अंदर क्या क्या फीचर्स आता है, क्या क्या मतलब कॉन्सेप्ट डेवलप होता है। थिंक अबाउट पॉसिबल आउटकम, मतलब एक कोई भी काम का पॉसिबल आउटकम का बारे में सोच पाता है क्या ये सही है। Think systematically about the future, मतलब सिस्टमेटिकली अपना फ्यूचर के बारे में सोच पाता है क्या ये सही है। क्या imagine future consequence of our action, मतलब ये इस काम करने से फ्यूचर में क्या होगा इसका बारे में सोच पाना भी क्या उसका मतलब एक फीचर से। Do all of the above, क्या क्या कर पाता है एक फॉर्मल ऑपरेशनल, ऑपरेशनल स्टेज के चाइल्ड, वो क्या कर पाता है ना। थिंक अबाउट पॉसिबल आउटकम, एक कंडीशन का पॉसिबल आउटकम भी सोच पाता है, सही आंसर है। Think systematic about the future, future का बारे में सिस्टमेटिक जैसा मैं सोच पाता है ये भी सही है। और imagine future consequence of our action, एक काम का फ्यूचर में कॉन्सिक्वेंस मतलब फ्यूचर रिजल्ट क्या होगा वो भी सोच पाता है। तो इसका ऑप्शन होगा do all of the above, option four और ऑल ऑफ this. नेक्स्ट देखिए, a child who says it is wrong, ये चीज गलत है, टू स्टील बिकॉज एक चोरी करना गलत है, एक बच्चा बोलता है because she might get caught would be in Kohlberg's dash stages, मतलब एक बच्चा बोल रहा है कि चोरी करने से हम पकड़ा जा सकते हैं और ये गलत है, ये करना नहीं चाहिए। तो एक जो कॉन्सेप्ट रखने वाला चाइल्ड kohlberg's के हिसाब से उनका कौन सा स्टेज का चाइल्ड है। देखिए चोरी कर ऑप्शन देख लेते हैं, पनिशमेंट एंड ओबीडियंस ओरिएंटेशन, मतलब पनिशमेंट ओबीडियंस ओरिएंटेशन मतलब हम गलती करेंगे तो हमें पनिशमेंट मिलेगा। इंस्ट्रूमेंटल हिडोनिज्म का इंस्ट्रूमेंटल हिडोनिज्म है।
क्या गुड बॉय और गुड गर्ल मोरालिटी और good boy good girl orientation का है? क्या authority and social order maintaining morality, क्या authority and social order maintain करने वाला बच्चा है, स्टेज फोर का बच्चा है। देखिए चोरी करने से पकड़ा जाएंगे, ये गलत है, ये जो सोच रखने वाला मतलब चाइल्ड पहला स्टेज का होता है, पनिशमेंट एंड ओबीडियंस ओरिएंटेशन होता है। मतलब चोरी करेंगे पकड़ा जाएगा, पकड़ा पकड़ा जाने से हमें बहुत कुछ हो सकता है, हमें मार भी पड़ सकता है, पनिशमेंट मिलेगा, ये उसका फियर रहता है, इसलिए वो ओबीडियंस होता है, मतलब गलती नहीं करता है। तो ये उसका पहला स्टेज था, इसका आंसर होगा फर्स्ट स्टेज। यहाँ पे देखिए ओबीडियंस जो कोहलबर्ग ने क्या किया ना, थ्री लेवल दिए थे और सिक्स स्टेजेस दिए थे। तो उनका जो थ्री लेवल क्या क्या था, pre conventional, conventional, post conventional. Pre conventional में क्या था, obedience and punishment. Obedience punishment orientation मतलब क्या, अगर हम गलती करेंगे तो हमें मार पनिशमेंट मिलेगा, और अगर हम एक काम करने से हमें गलती नहीं मिल रहा है, मतलब हमें गाली नहीं मिल रहा है, पनिशमेंट नहीं मिल रहा है, इसका मतलब ये काम सही है। सेल्फ इंटरेस्ट ओरिएंटेशन मतलब वो जो पर्सन है कुछ अपने इच्छा से भी कर लेता है काम। नेक्स्ट देखिए interpersonal accord and conformity. Interpersonal accord and conformity मतलब जो पर्सन क्या, एक चाइल्ड क्या सोचता है कि जो चीज दूसरे लोग करते हैं, दूसरे लोगों को जो सही लगता है, दूसरे लोग करते हैं तो वही काम सही है और वो काम हमें भी करना चाहिए, मतलब दूसरों का काम को फॉलो करते हैं। फॉलो करने से क्या होता है ना, good boy good girl orientation concept आ जाता है इस एक चाइल्ड के अंदर। मतलब दूसरा जो कर रहा है वो सही है, उसे हमें उसी चीज को हमें भी करना चाहिए तो हम भी सही होंगे। नेक्स्ट देखिए स्टेज फोर में क्या, authority and social order maintaining orientation, मतलब उनका ये कहना है जो इस सोसाइटी में जो रूल है उसी को ही मानना हमारा एक काम है, कर्तव्य है। Next social contract orientation. Next क्या होता है ना, एक कंडीशन होता है जब इस उसका काम और ये जो समाज का रूल क्या होता है ना, कंट्राडिक्ट करता है, कॉन्फ्लिक्ट करता है, तब उनको लगता है कि ये जो रूल हमारे लिए मतलब किसी किसी कंडीशन में अप्रोप्रिएट नहीं होता है। नेक्स्ट होता है universal ethical principle. Universal ethical principle का मतलब ये है कि ए, ले मतलब एंड में वो खुद खुद के लिए एक नया रूल बनाएगा जो कि सही गलत वो नहीं जानता है, मतलब उतना नहीं सोचता है बनाते वक्त, उसको उस कंडीशन में जो करना चाहिए, जो लगता है कि सही, वो करता है, एक नया रूल।
नेक्स्ट देखिए, a teenager who begins using alcohol because all his friends are doing. देखिए एक पर्सन क्या है ना, अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है क्योंकि उसके सारे दोस्त कर रहे हैं। Is probably in Kohlberg dash stage, मतलब क्या है ना, दूसरे जो कर रहे हैं वो सही है, वो हमें भी करना चाहिए। ये जो कॉन्सेप्ट रखने वाला कौन सा स्टेज का है, देखिए ये मैंने बताया था इंटरपर्सनल अकॉर्ड एंड कन्फर्मिटी, ये स्टेज थ्री का चाइल्ड है। देखिए good boy good girl morality और ओरिएंटेशन, मतलब स्टेज थ्री का चाइल्ड है, मतलब वो ये सोचता है दूसरे जो काम करते हैं वो सही है, अगर हम करेंगे तो हम गुड बॉय और गुड गर्ल होंगे। तो एक चाइल्ड देख रहा है कि दूसरा फ्रेंड भी सब अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है तो मुझे भी अल्कोहल कंज्यूम करना चाहिए। ये सवाल बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि एक बच्चा अल्कोहल पी रहा है और उसका आंसर है क्या, good boy good girl orientation, मतलब ये जो आंसर कॉन्फ्लिक्ट करने वाला आंसर है, लेकिन कोहलबर्ग के हिसाब से यही सही आंसर है, इसलिए सवाल को बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए, at what level of moral development are the rules and standards of society internalize and held as one's own. क्या होता है ना, एक कौन सा स्टेज में एक पर्सन का सोसाइटी का रूल समझता है और उसके बाद समझ से उसके परे होके एक हेल्ड एज ओन ओन, मतलब खुद का एक रूल सेट करता है, कौन सा कंडीशन में। देखिए मैंने प्रीवियस स्लाइड में बताया था कि पोस्ट कन्वेंशनल पीरियड में क्या होता है ना, समाज का रूल को समझ लेता है, समझ के सोचता है कि ये जो रूल है सबके लिए ये रूल नहीं होगा, मैक्सिमम के लिए सही है। उसके बाद एंड में क्या होता है ना, वो एक नया रूल बनाता है, यूनिवर्सल इथिकल प्रिंसिपल खुद के लिए एक नया रूल बनाता है, तो वो होता है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज और लेवल, पोस्ट कन्वेंशनल इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, critics of Kohlberg claim that his theory reflect all of the following except. क्या है ना, जो कोहलबर्ग का थ्योरी है उसमें कौन सा क्रिटिक्स नहीं है, क्या कल्चरल बायस नहीं है, क्या अन एज बायस नहीं है, क्या लिबरल बायस नहीं है, क्या जेंडर बायस नहीं है। मैंने देखिए कोहलबर्ग का वीडियो बनाया है और मैं कोहलबर्ग और Jean Piaget का मतलब Jean Piaget theory, ये दो थ्योरी से बहुत सारा सवाल लिया हूँ, तो मैं ये दोनों का वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, सेपरेट वीडियो, और मैं उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप उस दो लिंक को पहले देखिए, बाद में मेरा ये वीडियो देखिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए जो कोहलबर्ग था उनका क्या था, कल्चरल बायस था, क्योंकि उन्होंने सिर्फ वेस्टर्न को ही सोचा था, ईस्टर्न वाले के बारे में नहीं सोचा था। एंड एज बायस था, मतलब जो उसका एक्सपेरिमेंट था बहुत स्मॉल चाइल्ड के ऊपर था।
ये लिबरल बायस था, लिबरल बायस नहीं था, क्योंकि लिबरल मतलब क्या है, लिबरल बायस मतलब क्या है कि एंटी एंटी क्रिश्चियनिटी, उनका जो कॉन्सेप्ट है एंटी क्रिश्चियनिटी नहीं था, इसलिए इसलिए इसका आंसर ए वाला होगा, ये लिबरल बायस। और जेंडर बायस भी था, सारे के सारे मेल थे, तो इसका आंसर ए वाला है, ठीक है, ऑप्शन थ्री लिबरल बायस इसका आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Carol Gilligan claims that, Carol Gilligan मतलब ये एक सबसे फीमेल सबसे बड़ा क्रिटिक्स है उनके लिए, किन के लिए ना, कोलबर्ग के लिए। Claims that men and women score at different level on Kohlberg's moral dilemmas, because देखिए उनका ये कहना है जो कोलबर्ग ने जो पोर जो रिसर्च किया था वो रिसर्च में सारा का सारा कौन थे ना, मेल थे, मैन थे, लेकिन उनका कहना है कि मैन एंड वुमेन के बीच में सोच में बहुत फर्क है, इसलिए एक मेल जो करता है फीमेल वो नहीं करेगा कभी भी, और वैसा नहीं सोचता है। और उनका हिसाब से अगर फीमेल को ऐसा इंटरव्यू लिया जाता है तो उनका जो रिजल्ट कुछ अलग निकलता है, उनका ये कहना है। तो उन्होंने कौन सा स्टेटमेंट दिया थे देखिए, क्या male operate on the basis of morality of justice and female do not. उनका कहना है कि जो मेल होता है वो सिर्फ मोरालिटी ऑफ जस्टिस के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं, लेकिन फीमेल ऐसे नहीं करते। फीमेल क्या करते हैं ना, इमोशनली बहुत सोचते हैं। Next, Freud was right, female are less morally mature, ये बोले थे, ए वाला नहीं बोले थे, ए वाला ही बोले थे, ऑप्शन ऑन बोले थे। कौन, किन्होंने बोले थे ना, कैरोल गिलिगन ने बोले थे कि लड़के मोरालिटी से ज्यादा सोचते हैं और लड़कियां इमोशनली ज्यादा सोचते हैं, इसलिए अगर हम लड़कियों के मतलब इंटरव्यू होता तो उनका जो थ्योरी का मतलब आउटकम तो अलग आते। Next, males are more concern with the needs of other, ए वाला भी नहीं बोले। Males reason about real life dilemma while women reason about hypothetical moral issue, ये भी नहीं बोले। उन्होंने सिर्फ यही बोले थे कि मेल मोरालिटी ऑफ जस्टिस से सोचता है, फीमेल इमोशनली सोचते हैं, और फीमेल जनरली मेल की तरह नहीं सोचते, उनका यही कहना है। नेक्स्ट देखिए, according to Piaget children in the concrete operational stage have difficulty with, एक चिल्ड्रेन जो कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज में है, तो उसके लिए कौन सा काम करना, मतलब कौन सा स्टडी और लॉजिक बहुत डिफिकल्टी होता है समझने, क्या पर्सपेक्टिव टेकिंग, क्या डिडक्टिव लॉजिक, क्या इंडक्टिव लॉजिक, क्या कंजर्वेशन। कंजर्वेशन क्या है ना, एक जो थिंग का अगर ऑब्जेक्ट का शेप में चेंज है लेकिन ऑब्जेक्ट में चेंजेस नहीं आता है, वो कंजर्वेशन होता है। पर्सपेक्टिव टेकिंग वही सेम एक कॉन्सेप्ट होता है। लेकिन जो डिडक्टिव और इंडक्टिव, तो उन यहाँ पे आंसर होगा डिडक्टिव। तो ये डिडक्टिव लॉजिक और इंडक्टिव लॉजिक है क्या, इसका बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए इंडक्टिव लॉजिक पहले रखा, डिडक्टिव लॉजिक बाद में रखा हूँ। उन यहाँ पे जो कंसेप्ट क्या है ना, इंडक्टिव लॉजिक का मतलब इंडक्टिव रीजनिंग और थ्योरी और method aims at developing a theory. Inductive का मतलब क्या है ना, एक थ्योरी डेवलपमेंट किया जाता है। पहली चीज कुछ एग्जाम्पल दिया जाता है बच्चों को, जो नॉन एग्जाम्पल दिया जाता है बच्चों को, उससे क्या होता है ना, एक, एक कुछ एग्जाम्पल को देके एक रूल बनाया जाता है, एक थ्योरी बनाया जाता है, उसे बोला जाता है इंडक्टिव थ्योरी। लेकिन डिडक्टिव थ्योरी क्या है ना, पहले ही एक रूल दिया जाता है, रूल से एक मतलब कुछ एग्जाम्पल बनाया जाता है, रूल को समझाने के लिए कुछ एग्जाम्पल दिया जाता है, ये होता है deductive logic. Deductive reasoning theory और method aims at testing an existing theory. एक रूल और थ्योरी दिया जाएगा, उसका ही टेस्टिंग करना को ही डिडक्टिव लॉजिक बोला जाएगा। लेकिन एक कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज का बच्चे के लिए डिडक्टिव लॉजिक समझना बहुत हार्ड होता है, तो इसका आंसर कौन सा होगा, डिडक्टिव लॉजिक थिंकिंग। ठीक है, अब देखिए इंडक्टिव लॉजिक क्या है, known to unknown. Known to unknown मतलब एक बंदा जो चीज जानता है उसको ही पहले बताया जाएगा, उसको बताने के बाद बाद में उसका एक सम अप करके एक रूल बनाया जाएगा। ठीक है, नोन टू अननोन नहीं होता है। एग्जाम्पल टू रूल मतलब देखिए नॉन टू अननोन उसको एक बताया जाएगा पहले को एक कुत्ता किस तरह से होता है ना, उसका चार पैर होता है, मुंह थोड़ा सा बाहर होता है। नहीं कुत्ता नहीं, एक अपने बिल्ली का एग्जाम्पल लीजिए। ठीक है, नोन क्या है, एक बच्चे के लिए कैट नोन है तो उसको कैट के बारे में बताया जाएगा, और उसको अननोन क्या है, एक टाइगर उसके लिए अननोन है तो उसको बताया जाएगा जो कैट टाइगर है सेम टू सेम कैट की तरह दिखता है लेकिन साइज में बहुत बड़ा है। तो ये क्या हो ना, नोन टू अननोन एस्पेक्ट हुआ है। एग्जाम्पल टू रूल, कोई एग्जाम्पल दिया जाएगा उसका एक रूल दिया जाएगा। एग्जाम्पल क्या है ना, हर एक कुत्ता भौंकता है, मतलब एक कुत्ता है उसका घर में जो कि भौंकता है, तो उसको बताया जाएगा कि जो जितने भी तरह तरह का ब्रीड के कुत्ते सारे कुत्ते भौंकते हैं, एक उसका थ्योरी हो जाएगा। कंक्रीट को एब्स्ट्रैक्ट, स्पेसिफिक टू जनरल और बॉटम अप अप्रोच भी इसे बोला जाता है। अननोन टू नोन डिडक्टिव लॉजिक को बोला जाता है, रूल टू एग्जाम्पल और एब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट। देखिए रूल टू एग्जाम्पल और अननोन टू नोन क्या है ना, देखिए मानिए एक पर्सन को दिया गया है मैथमेटिक्स में दिया गया है ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B. तो ये जो चीज है उसको रूल के हिसाब से दिया जाएगा, उसके बाद उसको दिया जाएगा कि टू प्लस थ्री का आंसर कितना है निकालो, तो वो निकालेगा A square plus B square plus two A B, ऐसा करके कुछ एग्जाम्पल करेगा तो उसको याद रहेगा और समझ जाएगा कि हाँ, एक दो बार टेस्ट चेक करने से पता चलेगा कि हाँ ये जो रूल दिया गया है सही रूल है। तो ये था डिडक्टिव लॉजिक। तो उसे क्या बोला जाए, अननोन टू नोन बोला जाता है, रूल टू एग्जाम्पल बोला जाए, एब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट बोला जाए, जनरल टू स्पेसिफिक बोला जाए, टॉप डाउन अप्रोच भी इसे बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए जीन पियाजे वाज, जीन पियाजे कौन थे? क्या एक चाइल्ड साइकाट्रिस्ट थे, क्या सोशल, सोशल साइकोलॉजिस्ट थे, क्या बायोलॉजिस्ट थे, क्या जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट थे? जीन पियाजे कौन थे ना, Jean Piaget was a Swiss psychologist and genetic epistemologist. क्या है ना, एक स्विस साइकोलॉजिस्ट भी थे, साइकोलॉजिस्ट भी थे और जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट। तो सिर्फ साइकोलॉजिस्ट तो नहीं है, सिर्फ जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट है, इसके लिए आंसर ए वाला होगा। अब जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजी क्या है? जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजी और डेवलपमेंटल थ्योरी ऑफ नॉलेज, एक चाइल्ड का नॉलेज किस तरह से डेवलपमेंट होता है उसका बारे में अध्ययन करने को ही जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजी बोला जाता है। और चाइल्ड का नॉलेज कैसे डेवलपमेंट होता है उसका बारे में ही रिसर्च था, उनका मेन काम जीन पियाजे का, इसलिए उनको एक जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट बोला जाता है। Is a study of the origins of knowledge establish by Jean Piaget. ठीक है, एपिस्टो-, जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट का मतलब होता है development theory of knowledge. Next देखिए, the ability to systematically solve problems emerges during the, देखिए एक पर्सन का अंदर जो प्रॉब्लम कंटिन्यू मतलब दिन ब दिन प्रॉब्लम आ रहा है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एबिलिटी को क्या बोला जाए? क्या सेंसरी मोटर स्टेज में एक पर्सन अपना प्रो-, सारा प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएँगे सिस्टमेटिकली, क्या प्री ऑपरेशनल में सॉल्व करें, क्या कंक्रीट ऑपरेशनल, क्या फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में सॉल्व करें? देखिए जो जीन पियाजे का जो चार स्टेजेस था, चार स्टेजेस का जो एंड स्टेज है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, इसी स्टेज में एक बंदा सिस्टमेटिकली प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं। उन्होंने ये बोले हैं कि फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में ही एक पर्सन सारा का सारा प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाता है सिस्टमेटिकली। नेक्स्ट है stage of cognitive development by Jean Piaget. Jean Piaget के हिसाब से कितने स्टेज था? चार स्टेज था, sensory motor, pre operational stage, concrete operational stage, formal operational stage. Age था zero to two years sensory motor stage है, pre operational two to seven years, concrete operational seven to eleven years और फॉर्मल से इलेवन टू फिफ्टीन ईयर्स और अबव। ठीक है, और इसी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में आते ही मतलब ग्यारह साल वो एक बच्चन का होते ही, चाइल्ड का होते ही वो क्या है ना, वो सिस्टमेटिकली एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने का क्षमता पा जाता है, क्योंकि इसी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में ही एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, हाइपोथेटिकल थिंकिंग का भी कर पाते हैं, डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, Piaget believe that children in the pre operational stage have difficulty taking the perspective of another person. This is known as, क्या होता है ना, पियाजे ये मानते थे, ये सोचते थे कि एक जो चिल्ड्रन है उसका अंदर दूसरे का मतलब stay difficulty to take perspective another person, मतलब जो अनदर पर्सन का जो पर्सपेक्टिव होता है उसको मतलब इमिटेट करना और समझना और उसी हिसाब से काम करना एक पर्सन के लिए मुश्किल होता है। क्यों? क्या उसका अंदर रिवर्स होता है, क्या ईगोसेंट्रिज्म होता है, क्या मेटाकॉग्निशन होता है, क्या कंस्ट्रक्टिविज्म होता है। देखिए, एक पर्सन का जो एक चाइल्ड दूसरे पर्सन का का पर्सपेक्टिव को समझ नहीं पाता है क्योंकि ईगोसेंट्रिज्म होता है उस बच्चे में। ईगोसेंट्रिज्म मतलब क्या है कि दूसरे व्यक्तियों का, का पर्सपेक्टिव को समझ नहीं पाने को ही ईगोसेंट्रिज्म बोला जाता है। Egocentrism is the inability to differentiate between self and others. खुद के बारे में और दूसरे के बारे में डिफरेंशिएट नहीं कर पाने को ही ईगोसेंट्रिज्म बोला जाता है। More specifically, it is the inability to accurately assume or understand any perspective other than one's own. मतलब दूसरे का पर्सपेक्टिव को नहीं समझ पाए, सिर्फ खुद का ही पर्सपेक्टिव को समझ पाता है। क्यों? क्योंकि ईगोसेंट्रिज्म एक बच्चे में होता है। यही चीज बोले किन्होंने ना, जीन पियाजे ने। नेक्स्ट देखिए, Piaget assume that children are dash in constructing understanding of the world. Piaget क्या सोचते हैं एक बच्चे के बारे में? क्या है पियाजे के हिसाब से एक बच्चा पैसिवली सोचता है वर्ल्ड के बारे में, क्या एक्टिवली सोचता है, क्या न्यूट्रल सोचता है, क्या बिस्टेंस सोचता है? देखिए, पियाजे के हिसाब से एक बच्चा क्या होता है ना, इस वर्ल्ड के बारे में एक्टिवली ही सोचते हैं। ठीक है।
क्योंकि एक्टिवली सोचने से क्या होना इस वर्ल्ड को कॉन्सेप्ट को समझ पाता है। नेक्स्ट देखिए, According to Piaget, the middle childhood years bring a new set of skills, concrete operations that क्या होता है ना कि पियाजे का हिसाब से जो मिडिल चाइल्डहुड का ईयर्स में bring a new set of skill, मतलब एक मिडिल चाइल्डहुड का बच्चे के अंदर कुछ नया स्किल्स आता है और वो जो स्टेज होता है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज होता है। तो वो जो एबिलिटी आता है तो उस वो कौन सा कौन सा एबिलिटी आता है, क्या build on and expand development in fine and gross motor capability, का फाइन एंड ग्रॉस मोटर का कैपेबिलिटी बढ़ना बढ़ना होता है, बढ़ता है मिडिल चाइल्डहुड में। क्या facilitated emotional development as the child resolve common cultural demands and task, क्या इमोशनल डेवलपमेंट होता है जिसके लिए कि ये जो कल्चरल डिमांड एंड टास्क को रिजॉल्व कर पाते, सॉल्व करें। क्या reduce anxiety in children at this stage by distorting reality to assist them in understanding, क्या ये वाला मतलब रिड्यूस एंजाइटी, एंजाइटी कम होता है। क्या provide general abstract rule and strategies for examining and interacting with the world, क्या जो मिडिल चाइल्डहुड में एक पर्सन में कौन सा एबिलिटी आता है, जो ऑप्शन फोर है provide general abstract rules and strategies for examining and interacting with the world, ये जो कैपेसिटी एक पर्सन में आ जाती है कौन सा टाइम है ना, मिडिल चाइल्डहुड में। देखिए स्टेज ऑफ कॉग्निटिव तो पियाजे के हिसाब ने उन्होंने चार स्टेज दिए थे, सेंसरी मोटर दिए थे, pre operational, concrete operational, formal operational. मतलब यहाँ पे देखिए एब्स्ट्रैक्ट रूल्स कुछ आ जाते हैं कब, कंक्रीट ऑपरेशनल का एंड में, लेकिन फॉर्मल ऑपरेशनल में ही एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग और हाइपोथेटिकल थिंकिंग डेवलप होता है। तो आज मेरा वीडियो में इतना ही था। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.